दोस्तों, अगर आपके विवाह में देरी हो रही है तो फिर ये वीडियो ज़रूर देखें। हो सकता है आपको कुछ कारण समझ में आए कि किस कारण से देरी हो रही है, और इसके साथ ही कुछ उपाय इस वीडियो में बताऊंगा ताकि आपकी विवाह में अगर लेट हुई है तो फिर उसे जल्द से जल्द कैसे किया जाए, इस वीडियो में डिटेल से आपको बताऊंगा। दोस्तों, शादी में जो देरी होती है, कहीं ना कहीं आपके ज्योतिष शास्त्र में इसका संबंध ग्रहों से बताया गया है। कुंडली का जो सातवां घर होता है वो आपकी शादी का, पार्टनरशिप का घर होता है। इस घर में अगर अच्छे ग्रह मौजूद हैं तो फिर शादी जल्द हो सकती है, लेकिन इस घर में अगर कई सारे ऐसे ग्रह एक साथ बैठे हैं जो कि निगेटिव हैं, जिनका इम्पैक्ट निगेटिव होता है, तो फिर आपकी शादी में विलंब होता है। अगर आपके सातवें घर में गुरु हैं, चंद्र हैं, शुक्र हैं, बुध हैं, तो फिर आपकी शादी जल्द हो सकती है। लेकिन अगर आपके सातवें घर में कहीं पे राहु हैं, केतु हैं, शनिदेव हैं, तो फिर शादी में ज़्यादा इंतज़ार करना हो सकता है। आपकी शादी कम उम्र में हो सकती है, मतलब 20 से 25 साल की उम्र में आपकी शादी हो सकती है अगर आपके सातवें घर यानी कि सेवेंथ हाउस में जो है वो बुध है। बुध जो है वो जल्दी शादी करवा सकता है। जी हाँ, अगर बुध आपके सातवें घर में हो तो सूर्य जो है वो भी एक स्थान आगे या पीछे होगा, या फिर बुध के साथ सूर्य के होने की भी संभावना है। सूर्य अगर साथ में है तो शादी का जो साल है वो 1 या 2 साल आगे पीछे हो सकता है। मतलब मान लीजिए आपकी शादी 25 में होनी है, लेकिन सूर्य यहाँ साथ में है तो फिर आपकी शादी 27 में हो सकती है। सूर्य का प्रभाव अगर क्षीण है, सूर्य अगर बिल्कुल आपका जो उसका बलावल है वो बहुत कम है, तो फिर आपकी शादी कम उम्र में हो सकती है। कहने का मतलब ये कि बुध अगर आपके सातवें घर में है तो शादी 25 से कम उम्र में या 25 के आसपास ज़रूर हो सकती है। अब बात करते हैं 25 से 27 की उम्र में किनकी शादी हो सकती है। अगर आपके सातवें घर में शुक्र, गुरु या चंद्रमा है तो आपके कुंडली में इस एज में जो है वो शादी होने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। गुरु सातवें घर में हो तो शादी 25 से 27 की उम्र में हो जाती है। गुरु पर सूर्य या मंगल का प्रभाव हो तो शादी में 1-2 साल की देर हो सकती है। राहु या शनि का प्रभाव हो तो 2 साल की देर यानी कि 25 से 27 साल की उम्र में शादी होती है। शुक्र अगर सातवें घर पे हो और शुक्र पर मंगल सूर्य का प्रभाव हो तो शादी में 2 साल की देर बहुत संभव है। शनि का प्रभाव होने पर 1 साल यानी कि 26 साल की उम्र में, और अगर राहु का प्रभाव शुक्र पर हो तो शादी में 2 साल का लेट हो सकता है। चंद्रमा अगर आपके सातवें घर में हो और चंद्र पर मंगल सूर्य में से किसी एक का प्रभाव हो तो शादी 26 साल की उम्र में होने का योग होता है। इस तरह से अगर आपके सातवें घर में शनि है और वहाँ पे मंगल का बहुत ज़्यादा प्रभाव है तो शादी में विलंब होता है। राहु का प्रभाव होता है तो भी शादी में बहुत विलंब होता है। कुंडली के सातवें घर में अगर सूर्य है और उस पर किसी अशुभ ग्रह का प्रभाव न हो तो 27 की उम्र में शादी का योग बनता है। शुभ ग्रह सूर्य के साथ हो तो विवाह में इतनी ज़्यादा देर नहीं होती। अब बात करते हैं उन शादियों की जहां पे हम देखते हैं कि ये काफ़ी लेट से हो रही हैं। तो मंगल, राहु, केतु में से अगर कोई भी ग्रह सातवें घर में हो तो शादी में काफ़ी देरी हो सकती है। जितने अशुभ ग्रह सातवें घर में होंगे शादी में उतनी ही देरी होगी। अगर मंगल सातवें घर में है तो 27 साल से पहले शादी होने नहीं देता। राहु यहाँ होने पर आसानी से विवाह होता ही नहीं है। बात पक्की होने के बावजूद भी रिश्ते टूट जाते हैं। केतु अगर सातवें घर में हो तो उस पर भी कई कई वजहों से शादी में अड़चने आती रहती हैं। अधिकतर मामलों में अगर शनि सातवें घर में देखा गया है तो फिर 30 साल से ज़्यादा की उम्र में ही शादी होती है। अब बात करते हैं उनके शादी की जिनकी शादी की उम्र 32 से लेकर 40 साल के बीच हो जाती है और तब जाकर कहीं उनकी शादी होती है। तो शादी में इतनी देर तब होती है जब इनमें से एक से एक अधिक अशुभ ग्रह का प्रभाव सातवें घर पर हो। तो अगर आपके सातवें घर में शनि का प्रभाव हो, राहु का प्रभाव हो, केतु का प्रभाव हो, सूर्य का प्रभाव हो, मंगल का प्रभाव हो, तो फिर कहीं ना कहीं आपकी शादी बहुत ही लेट होती है। मंगल, राहु या शनि, सूर्य या सूर्य मंगल, सूर्य राहु एक साथ सातवें या आठवें घर में हो तो विवाह में बहुत ज्यादा देरी होने की संभावना रहती है। हालांकि ग्रहों की राशि और बलाबल पर भी बहुत कुछ डिपेंड करता है, लेकिन कुछ भी हो, इन ग्रहों का सातवें घर में होने से शादी जो है जल्द होने की कोई संभावना नहीं रह जाती। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि जो बातें मैंने इस वीडियो में बताई वो हर एक जगह जो है सटीक हो, लेकिन ज़्यादातर जो केस होते हैं उनमें ये देखा गया है कि अगर अशुभ ग्रह सातवें घर में बैठे हों तो फिर विवाह में देरी होती है। चलिए अब बात करते हैं कुछ ऐसे उपाय की जो आपकी शादी की जो संभावना है उसको और ज़्यादा अच्छा कर सकते हैं, मतलब आपकी शादी जल्द हो सकती है। सबसे पहला जो शादी के लिए इम्पोर्टेंट ग्रह माना जाता है वो है गुरु। तो गुरु अगर कमज़ोर है तो शादी में विलंब होता है, इसलिए गुरु को मजबूत करने के लिए अगर हो सके तो आप गुरुवार को फास्टिंग रखें। गुरुवार के दिन पीले रंग का वस्त्र पहनें। गुरुवार के दिन अगर हो सके तो अपने जो आप स्नान करते हैं उसमें थोड़ा सा हल्दी जो है उसे मिश्रित कर पानी में, उसके बाद उससे स्नान करें। आप अपने माथे पर पीला रंग का जो है वो टीका हमेशा ही लगाकर रखें। इसके साथ ही आप पीले वस्त्रों का जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है यूज़ करना शुरू करें। आपके रुमाल में, आपके नॉर्मल जो ड्रेस होते हैं उसमें आप पीले रंग का इस्तेमाल करें। हाँ, लेकिन भूल कर भी कभी भी पीले रंग की कोई चप्पल नहीं पहननी है। इसके साथ ही आपको पीले रंग से संबंधित जो चीज़ें हैं जैसे कि चना दाल हो गया, केला हो गया, या फिर कुछ ऐसे फ्रूट्स जो पीले रंग के होते हैं, उनका दान करना शुभ होता है। ये दान आप उन लोगों के बीच करें जिनको इसकी ज़्यादा ज़रूरत है, किसी गरीब को, किसी अनाथालय में, किसी वृद्धाश्रम में या फिर मंदिरों में आप दान कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर किसी स्त्री या पुरुष के विवाह में विलंब हो रहा है तो उन्हें Vaibhav Lakshmi Vrat करने की सलाह दी जाती है। जी हाँ, Vaibhav Lakshmi Vrat जो है माँ लक्ष्मी के धन लक्ष्मी स्वरूप की छवि है। इस व्रत को जहाँ एक तरफ वो महिलाएं करती हैं जिनकी शादियां हो चुकी रहती हैं, तो इसके साथ ही कुंवारी लड़की या कुंवारे लड़के को भी ये व्रत करना चाहिए। ये व्रत जो है वो फ्राइडे के दिन करना चाहिए। Vaibhav Lakshmi Vrat शुरू करने से पहले आपको अपनी मनोकामना माँ लक्ष्मी के धन लक्ष्मी स्वरूप के सामने करनी चाहिए और फिर फ्राइडे के दिन आपको ये व्रत शुरू करना चाहिए। इसमें फास्टिंग की जाती है और माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन है उसे प्रेस कीजिएगा ताकि जो भी मैं नया वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको सही वक्त पर मिलता रहे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। सुशांत को दीजिए इजाज़त। Thank you.